हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती से जुड़ी आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हाल ही में हाईकोर्ट ने फैसला कर दिया है कि मेरिट जो है वो प्रदेश स्तर पर निकलेगी, यानी कि राज्य स्तरीय मेरिट निकलेगी। लेकिन हाईकोर्ट के इस फैसले पर अब पीएचक्यू यानी कि पुलिस मुख्यालय अपील करेगा। तो इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारी Detail Wali Study इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि एजुकेशन रिलेटेड एंड अपडेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, हम आप, आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन ही देते हैं, इसीलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों, कांस्टेबल भर्ती परिणाम में हाईकोर्ट के जिले के बजाय प्रदेश स्तर की मेरिट बनाने के आदेश को लेकर पुलिस मुख्यालय अपील करेगा। हाईकोर्ट के आदेश के प्रति मिलने के बाद मुख्यालय ने एडवाेकेट जनरल से मामले में राय मांगी है, साथ ही सरकार को पत्र लिखकर अपील की अनुमति मांगी है। तो हाईकोर्ट का जो फैसला है कि मेरिट जो है वो राज्य स्तरीय निकलेगी, इस पर आ, पुलिस मुख्यालय ने सरकार को पत्र लिखकर अपील की अनुमति मांगी है। तो मामले को लेकर सोमवार को भर्ती को लेकर डीजीपी ने एडीजी स्तर के अधिकारियों की मीटिंग ली। पाँच हजार से ज़्यादा पदों के लिए तीन दिन में छह पारियों में आयोजित की गई परीक्षा में सभी पारियों में अलग अलग पेपर थे, साथ ही आवेदन भी जिला स्तर पर मांगे गए थे। जिला स्तर पर ही नियुक्ति प्रक्रिया की जानी है। तो आपको दोस्तों पता ही होगा कि जो हमारे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की जो एग्ज़ाम हुई थी वो छः पारियों में आयोजित की गई थी और सभी पारियों में अलग अलग पेपर थे। आवेदन जो था वो भी जिला स्तरीय पर मांगा गया था और जिला स्तर पर ही नियुक्ति प्रक्रिया की जानी है। तो पुलिस मुख्यालय ने एडवाेकेट जनरल से भी मांगी है राय। मामले में जिला स्तर पर मेरिट बनाने के बजाय प्रदेश की एक ही मेरिट बनाने को लेकर हाईकोर्ट में रिट लगाई गई थी, जिस पर हाईकोर्ट ने सुनवाई करते हुए मामले में प्रदेश स्तर की एक ही मेरिट बनाने के पुलिस मुख्यालय को आदेश दिए हैं। दूसरी ओर पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों का कहना है कि जब परीक्षा में छह पारियों में अलग अलग पेपर थे तो एक ही मेरिट कैसे बनाई जाए। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय ने एडवाेकेट जनरल से राय मांगने के साथ ही अपील करने के लिए सरकार से अनुमति मांगी है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हाईकोर्ट ने फैसला कर दिया है कि अभी जो मेरिट है वो राज्य स्तरीय निकलेगी, जिला स्तरीय नहीं निकलेगी। लेकिन दूसरी ओर पुलिस मुख्यालय का कहना है कि जब आवेदन मांगा गया था वो जिला स्तरीय था, और नियुक्ति प्रक्रिया भी जिला स्तरीय होनी है। तो अगर मेरिट राज्य स्तरीय निकलेगी तो इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। और अगर हम हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें भी यही लगता है कि अगर मेरिट जो है वो राज्य स्तरीय निकली तो प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस तरह से अगर इस मामले से जुड़ी कोई भी अपडेट आ, आती हैं तो हम आपको ज़रूर अपडेट कर देंगे दोस्तों, इसीलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। तो यही थी दोस्तों आज की जानकारी आप सभी के लिए। Thank you so much.